तेग आइस दिसका रेन और वाचिंग गैजट सी समझ मोटो E4 Plus लाँच हो चुका है इंडिया में और मोटो E4 Plus का प्राइस रखा गया है रुपीज 9999 मतलब लग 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 10,000 रुपे का और मोटो E4 Plus के स्पेसिफिकेशन फीचर्स क्या हैं और मोटो E4 Plus आपको कहां अवेलेबल मिलेगा और इसके लाओ मोटो E4 Plus के कौन्स या फिर खरीदना चाहिए या नहीं यह फून सबके बार मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा तो लेट्स के स्टार्टेड टेकनलोजी और गैजट से लेटेट सारी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिया माई चैनल गैजट्सी को और बेल आइकन को दबाना मत बूलेगा सबसे पहले मैं आपको बताना जाओंगा कि जो मोटो एफोल प्लस है उसके हाइलाइटिंग फीचर में उसकी बैटरी आती है मतलब आपको बैटरी अच्छी का से 5000 mAh की मिल जाती है उसके अलाव जो फ्रंट कैमरा है उसके साथ आपको सिंगल LED फ्लेश भी देखने को मिले सबसे पहले बात कलने मोटो एफोल प्लस के डिसलेगा सो दी दिजएण है मोटो और प्लस का आपको मिलता है अपको मिलता है इस अपको पूरा मेचल डिसाइं के साथ आएगा और इसकी थिक्नेस रहेगी वह जादा रहेगी 9.5 mm कि मल जो एफन जो है वी रहेगा तो इसकी जैसे कि मैंने बताया यह इसका जो हाइलेटिंग फीचर इस फोन का वाइस की बैटरी तो पांचाजार एमेच की बैटरी दी है मला मोटरोला ने तो इसकी ज़र से यह डिवाइस हैवी भी हो जाएगा अगर आप पसंद करते हैं तिन डिवाइस और अलके डिवाइस लाइक डिवाइस तो आप यह बिलकुल मत खरीटेगा इसमें जो फिंगर्पिंट सेंसर है आगे की तरफ मिलता है तो फ्रेंट साइड में होम बटन है उसमें आपको फिंगर्पिंट सेंसर जो आपको मिलेगा और इसके अलाब जो डिस्प्ले है वो आपको मिलेगा 5.5 इंचिस का सह You can to watch a 2.5 साइज और थेल चेकर आपको सिनने को बास पूलएुति अक produkt में एपको 1.9 बहुत है डेलाइज के में आपको फथेल प्लप प्लस के मायमो अन्स टोरेज की रैम आपको मिल जाती है 3GB की और रोम नि car 32 GB इसके अलब इसमें आपको देखने को मिलेगा एक्सपेंडिबल स्टोरिज का ओप्शन मतलब जो HD Card Slot है वो आपको अलग से डेडिगेड़ दिया जाएगा दो से माप अलग से डाल सकते हैं और मेमोरी कार्ड आप अलग से डाल सकते हैं इसके बात आती है Moto E4 Plus के प्रोसेसर की प्रोसेसर आपको मिलता है MediaTek MTK 6L37 और यह 1.3 GHz के साथ Quad Core यह प्रोसेसर आपको मिलेगा और इसके अलब आपको मिलेगा Mali Karti 720 MP1 GPU और Android वर्जिन आपको मिलेगा और गाइस की जैसे की मैने बैटरी बताई आपको 5000 mAh की इसके साथ आपको फास्ट चार्जिक सपोर्ट भी मिलेगा इस पोर्न में यह Motorola का कहना है जो के बात जो है कैमेरा की बात आती है तो Moto E4 Plus में रियर कैमेरा आपको मिल जाता है और जो Moto E4 Plus का फ्रंट कैमेरा है वो आपको मिल जाता है 5MP F2.4 अपर्चर के साथ और 84 डिग्री लैंस के साथ और इसमें आपको जो है फिक्स फोकस मिलेगा फ्रंट कैमेरा में और इसके अलाब जो सिंगल LED फ्लेश आपको आगे की तरफ जो है जो है हाइलाइटिंग फीचर है इस फोन के इसके बाद Moto E4 Plus की connectivity की बात का है तो इसमें आपको Micro USB Port 2.0 देखने को मिलेगा Bluetooth 4.2 वर्जन के साथ और 3.5 mm headphone jack भी आपको इस फोन में मिलेगा और इसमें आपको NFC नहीं देखने को मिलेगा जब बात आती है Moto E4 Plus के पॉन्स की इन फेक्टरस पर डिपेंड करेगा कि यह फोन आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं सो Moto E4 Plus का सबसे पहला पॉन्स यह है कि इसमें दिया गया है MediaTek IMTK6737 प्रोसेसर जो की बात पुराना प्रोसेसर है तो कहीं नकीं overall performance जो है फोन की उस पर जरूर फरक पड़ेगा इस प्रोसेसर का और मेरे खाल सी जो प्रोसेसर इसलिह दिया गया इस फोन में क्योंकि हो सब्सकता है आपकी बैटरी प्रे इसका फरक पड़े माललाब भी बैटरी एफिशियन प्रोसेसर है जो है इसमें आपको स्क्रीन मिलेगी, फुल एच्डी नहीं मिलती है और जैस मोटो इफो प्लस का थर्ड पॉन यह है कि इसमें जो है इसकी थिकनेस जो रहेगी फोन की बहुत ज्यादा है तो इसमें आपको हैवी रहेगा फोन अगर आप पसंद करते हैं तिन फोन या लाइट वेड फोन यूज करना आप यह फोन बिल्कुल मत खरी दियागा आपको फोन अवेलेबिल मिल जाएगा फ्लिप कार्ट पे एक्स्लूसिवली और आज के लिए सिफ ओफर है जो आपको अगर इस फोन के साथ खरीदते हैं तो आपको जो है वो शायद हाफ प्राइस पे मिल जाएगी और बहुत सारे ओफर जो है फ्लिप कार्ट पे चल रहे आपको अने वाला है वो आपको मिलेगा तिवाली तक वैस यही थे Moto E4 Plus के स्पेसिफिकेशन फीचर्स अवेलिबिलिटी और इसके कॉंस उमीद करता हूं इससे आपको समझ आ गया होगा कि आपको फोन खाइडना चाहिए या फिट नहीं तो अगर आपको इस वीडियो पस आपको से लाइडना चाहिए या नहीं तो आपको